तो हेलो गाइज वेलकम बेक टू आईलेंड प्लेस और दोस्तो आज के इस वीडियो में हम बनाने वाला हैं इस तरह का टावर बेसिकली यह टावर वाटर टेंग के लिए होगा और हम इस वाटर टेंग को पंप के थुरू भर सकते हैं लेकिन दोस्तो इसमें सबसे खास बात है वाटर लेवल इंडिकेटर जैसे जैसे इसमें पानी भरेगा हमें यहां पर एलेटी के थुरू वाटर लेवल शोग होता रहेगा तो दोस्तो देर किस बात की शुरू करते हैं आज का वीडियो तो दोस्तो यह है स्मार्ट सिटी लेवल टू का किट इससे पहले हमने लेवल वन के किट के उपर भी एक वीडियो बनाया था जिसमें हमने हट और एक विन टर्बाइन बनाई थी तो गैस अगर आपने वह वीडियो नहीं देखा है तो उसे भी देख लीजिए और अगर आ तो जल्दी से हमारी साइट पर विजिट कीजिए और अभी रेजिस्ट्रेशन कीजिए और आपको यह फ्री किट डिलीवर हो जाएगा आपकी घंट तक तो दोस्तो अब हम इस किट को ओपन करते हैं दोस्तो इस किट में हमें कुछ इलेक्ट्रोनिक्स का पार्ट मिलेगा जिसमें है यह सर्किट बेसिकली यह सर्किट वाटर लेवल के लिए है इसके अलावा यह है बैटरी एडप्टर एक यह स्विच और साथ ही यह फ्लेक्सिबल पाइप मिलेगा टेंग के लिए यह है DC pump, इस pump के थ्रू हम tank को fill करेंगे, यह कुछ wires, glue और यह battery और यह है हमारा kit इन MDF के parts के थ्रू हम complete kit बनाएंगे तो guys अब हम इन parts को जोड़के tower बनाएंगे और उसके उपर एक tank लगा कर फिर हम हमारा पूरा project complete करेंगे तो चलिए शुरू करते हैं तो guys यह हमने tower के चारो पूल बना दिये हैं और अब हम इन पूल को इस base के उपर fit करेंगे तो guys अब हम इस पूल के उपर यह base लगाएंगे और इसके उपर हमारा water tank लगेगा अब दोस्तों हम इसके चारो तरप यह railing लगाएंगे तो यह देखें दोस्तों tower complete हो चुका है अब हम इस indicator board को यहाँ पर fit करेंगे बट उससे पहले हम इसमें circuit लगाएंगे तो guys यह है हमारा circuit और इसमें 4 level तक LED शो हो रही है और साथ ही यहाँ पर हमने कुछ connector लगा रखे हैं तो यहाँ से हम sensor और power supply connect करेंगे तो guys हम tank के लिए इस प्रकार का एक container यूज में लेंगे और इस container में level sensing के लिए हम ऐसे wire लगाएंगे यहाँ पर आप देख सकते हो यह दो wire बराबर length में कटे हुए है इसमें जो black wire है यह common wire है और यहाँ पर यह wire जो है level sensing के लिए है तो आप देख सकते हो कि continuously यह wire कुछ-कुछ distance पर कटे हुए है और जो highest level का wire है वो इस tank की height के लगबग बराबर होगा तो अब हमें क्या करना है कि दूसरी तरफ से इन wire को इस circuit पर connect करना है तो यह कुछ इस तरह से connect होगा वाइज यहाँ पर यह जो black wire है इसे हम battery adapter के positive wire से connect कर देंगे और इसे हम यहाँ से connect कर देंगे और यह वाला जो battery connector का black wire है इसे हम यहाँ से connect कर देते तो अब सबसे पहले हम इस circuit की testing करते है इसके लिए हम battery को इससे connect कर देते है और यह आप देख सकते होगे अलग-अलग sensor wire है हम common wire को जिस sensor से connect करते है उसके according यह LED glow होती है तो दोस्तो इस circuit के connection हो चुके है अब हम pump के connection भी करते है तो दोस्तो इस pump के दो wire से एक है red और एक है black तो red wire को हमें battery के positive से connect करना होगा तो दोस्तो सबसे पहले हम इसके उपर यह switch लगा देते है तो दोस्तो यहां switch पे दो pins है तो एक pin को हम red wire से connect कर देते है और दूसरी तरफ हम एक battery connector भी use में लेते है इस battery connector के positive wire को हम इस switch की दूसरी pin से connect कर देते है और इस black wire को black wire से connect कर देते है अब दोस्तो हम इस connector से battery लगा देते है और यह motor on हो चुकी है इस switch को off करने पर motor off हो गई और फिर से on हो गई तो guys अब हम इस project की final fitting करते है तो यहां पर यह जो leds है इन्हें हम इसमें fit कर देते हैं यह देखें दोस्तो लेवल दिरे दिरे increase हो रहा है और अब लेवल कम हो रहा है दिरे दिरे तो guys आपको यह project कैसा लगा comment करके जरूर बताईए और अभी तक आपने अगर लेवल वन का वीडियो नहीं देखा है तो वो भी जरूर देखिए तो दोस्तो आई-learn place पे जाकर registration कीजिए और early registration पे काफी सारे kits जो है free में मिल रहे हैं तो अगर आप लेवल वन का kit free में चाते हैं तो अभी registration कीजिए और यह kit आपको freely घर पर deliver हो जाएगा और दोस्तो अगर आप ISPL में participate करते हैं तो च्यार लाक amount तक की price money जीत सकते हैं तो guys देर किस बात की अभी हमारी website के जाकर login कीजिए